मैट्रिमोनियल केसिस में, डाइवोर्ज केसिस में कोट हर वो पॉजिबल एफोर्ज करती है जिसे से मैट्रिमोनियल रिलेशन्स को विवाहिक संबंधों को बचाया जा सके। कोट्स कभी नहीं चाहती है कि husband wife के बीच matrimonial relations को dissolve कर दिया जाए, खतम कर दिया जाए यही reason है कि कोट्स before passing final decree of divorce 6 महिने का waiting period provide करती है to the parties इस hope से कि अगर 1% भी chance है इन दोनों के वापस एक साथ होने का तो उस 1% chance को भी miss नहीं किया जा सके however अगर divorce के जो petitions हैं वो पिछले 7-8 सालों से pending में है और वो divorce petition अब divorce by mutual consent में convert हो चुका है यानि husband and wife ने mutually agreed करके divorce by mutual consent का petition court में present कर दिया है तो court ये inference draw करेगी कि अब इन दोनों के बीच 1% भी chance नहीं है एक साथ आने का एक साथ रहने का तो court उस 6 महिने के waiting period को before finalizing और before granting the final decree of divorce उस 6 महिने के waiting period को कम कर सकती है it is up to the discretion of court तो कैसा लगा आपको ये information हमें जरूर comment box में बताइए अगर आप divorce के complete concept को समझना चाते हो तो आप Hindu marriage act के playlist को follow कर सकते हो अगर आप इस वीडियो को Instagram पर देख रहे हो तो आप मेरे page को follow कर सकते हो Thank you